जम्मू का स्पीर में स्रुईनगर के ईदगा हिलाके में आतंकियों ने आज एक स्कूल पर हमला कर दिया है इस दोरान आतंकियों ने दो सिक्षकों की गोली मार गर हत्या कर दिया है इसमें से एक महिला प्रिंसिपल सतिंदर कौर हैं और दूसरे सिक्षक का नाम दीपक चांद है बता जा रहा है कि ये एक targeting killing है सूत्रों ने बताय कि इन दोनों सिक्षकों को आतंकियों ने करीब से सिर में गोली मारी है स्कूल पर हमला करने वाले आतंकियों की संख्या 2-3 थी घाटी में आम नागरीकों पर हमला किये तात्वी घटना है मंगलवार को आतंकियों ने एक घंटे में के भीतर तीन अलग-अलग जगों पर हमला किया था जिसमें तीन लोगों की मौत हो गई थी आतंकियों ने कस्मीरी पंडित और मसूर फार्मेसी बिंदरू मेडिकेट के मालिक माखनलाल बिंदरू की हत्या कर दी थी वहीं एक और आतंकी हमले में विहाज के भागलपूर जीले में रहने वाले विरंजन पासवान की भी गोली मारकर हत्या कर दी गए थी पिछले धाई साल से गोलगप्पे की दुकान चला रहा था और अपने परिवार का भरण पोशट कर रहा था